ओम शांति। आज छब्बीस फरवरी दो हज़ार बाईस के बाबा के अनमोल मधुर महावाक्य सुनेंगे। मीठे बच्चे, रोज अमृत वेले ज्ञान और योग की वाश धूप जगाओ तो विकारों रूपी भूत भाग जाएंगे। आज की मुरली से प्रश्न है, कौन सी एक भूल अनेक भूतों को अंदर में प्रवेश कर देती है? उत्तर है, मैं आत्मा हूं। यह बात भूलने से अंदर में अनेक भूत प्रवेश हो जाते हैं। देह अभिमान का भूत सबसे बड़ा है, जिसके पीछे सब आ जाते हैं। इसलिए जितना हो सके देही अभिमानी बनने का पुरुषार्थ करो। आज की मुरली से पहले गीत बजा है, आज अंधेरे में है इंसान। ओम शांति। बाप बैठ बच्चों को इस गीत पर समझाते हैं। भगत भगवान से चाहते हैं, क्या चाहते हैं कि भगवान आकर हमारी आंखों को अपना साक्षात्कार करा दे, अर्थात इन नयनों से हम ईश्वर के दिव्य स्वरूप को देखें। अब तुम बच्चे तो सन्मुख बैठते हो, तुमने ईश्वर को पाया है, इन आंखों से देखा है। ईश्वर को कैसे पाना होता है वह खुद ही आकर बताते हैं। ईश्वर खुद आकर बताते हैं ईश्वर को कैसे पाना होता है, अर्थात यह नॉलेज देते हैं, समझाते हैं इस तन के द्वारा, ब्रह्मा बाबा के तन के द्वारा समझाते हैं, नॉलेज देते हैं और बताते हैं कि कैसे ईश्वर को पाना होता है। तुम सब आत्माएं भी इस तन द्वारा अपना अपना पार्ट बजाती हो। बिगर शरीर तो कोई पार्ट बजा न सके। पार्ट आत्मा ही बजाती है शरीर द्वारा। शरीर के नाम भी भिन्न भिन्न रखे जाते हैं। आत्मा तो एक ही है। आत्मा खुद कहती है और बाप भी समझाते हैं कि चौरासी जन्म आत्मा लेती है। आत्मा कहती है हम एक शरीर छोड़ दूसरा लेते हैं। शरीर तो नहीं कहेगा, बाबा कहे शरीर तो नहीं कहेगा ना। अब तुम बच्चे तो जान गए हो कि हम आत्मा है न कि शरीर। बाबा आकर हमको आत्म अभिमानी बनाते हैं। इस शरीर द्वारा आत्मा ही सब कुछ करती है। शरीर के अंदर आत्मा कहती है, इस शरीर द्वारा मैं चलता फिरता हूं। शरीर में आत्मा है और आत्मा शरीर के द्वारा बोलती है कि मैं चलता फिरता हूं, मैं आत्मा जज, वकील आदि बनता हूं। आत्मा कहती है कि हम इस शरीर द्वारा राजयोग सीखते हैं। कितना सुंदर बाबा आत्मा का पाठ पुनः पक्का करा रहे हैं। आत्मा कहती है हम इस शरीर द्वारा राजयोग सीखते हैं, फिर जाकर राजा रानी के लिबास पहनाएंगे। यहाँ राजयोग सीखेंगे और फिर आत्मा जाकर के सतयुग में राजा रानी के लिबास पहनेंगे, अर्थात चोला धारण करेंगे। अब तुमको आत्म अभिमानी बनाया जाता है। देह अभिमान में आना यही पहले नंबर की भूल है, जिससे फिर और भूलें भी होती है। इसको देह अभिमान का भूत कहा जाता है। हर एक मनुष्य में पांच भूत तो है जरूर। भूतों को भगाने के लिए ही वासधूप किया जाता है। दुनिया में भूतों को भगाने के लिए वासधूप किया जाता है। अब ये पांच विकारों के भूत को भगाने के लिए कौन सा वासधूप करना है? तो बाबा कहते हैं इन पांच विकारों रूपी भूतों के लिए वासधूप है ज्ञान और योग। ये वासधूप है। यह कोई जल्दी नहीं भागते हैं। ये विकार भी इतने ढीठ हो गए हैं जो जल्दी नहीं भागते हैं, उन्हों को भट्टी में डाला जाता है, क्योंकि यह पांच विकार बड़े पुराने दुश्मन हैं। बाप कहते हैं बच्चे तुम्हारे में इन भूतों की प्रवेशता हुई आधा कल्प हुआ है, जब से रावण राज्य चला है। बरोबर भारतवासी रावण को दुश्मन समझकर जलाते हैं। बाबा कहे बरोबर भारतवासी रावण को दुश्मन समझकर जलाते हैं। एक बार इनका खात्मा हुआ है तब फिर रस्म चली आती है। एक बार जरूर खात्मा हुआ है रियलिटी में, तभी तो रस्म चली आती है। इस समय तुमने इन पांच विकारों पर विजय पाई थी। रावण मुर्दाबाद हो गया था आधा कल्प के लिए। बच्चे कहते फिर बाबा ये कब जिंदाबाद होगा? ये रावण फिर जिंदाबाद कब होगा? बच्चे फिर आधा कल्प के बाद जिंदाबाद होगा। द्वापर से ये पुनः जिंदाबाद होगा। अपना राज्य करेंगे। कहते हैं ना राम राज्य चाहिए, तो अब कौन सा राज्य है?
रावण राज्य है ना, सतयुग में रावण राज्य ही नहीं होगा, वहां होगा राम राज्य। अच्छा, राम राज्य के पहले पहले राजा रानी कौन थे? कितना सुंदर सिंपल शब्द में बाबा बताते कि अच्छा, राम राज्य के पहले पहले राजा रानी कौन थे, यह भी कोई जानते नहीं। राम राम कहते हैं तो राम को ऊपर ले गए, इसलिए कृष्ण से पहले राम को दिखा दिए कि त्रेता युग में राम और द्वापर युग में कृष्ण। तो राम राम कहते हैं तो राम को ऊपर ले गए, कृष्ण को नीचे ले गए हैं। सतयुग का तो जैसे उन्हों को पता ही नहीं है। तुम प्रदर्शनी में भी लिख दो, क्या लिखेंगे कि हर एक मनुष्य में पांच भूतों की प्रवेशता है। कम से कम सात रोज भट्टी में रहे तब यह भूत सब भागे। उन्हों को ज्ञान और योग का धूप चाहिए, उनके सिवाय कभी मुक्ति जीवन मुक्ति पा नहीं सकेंगे। इस ज्ञान और योग का इंजेक्शन एक ही सर्जन के पास है। अब यह ज्ञान आत्मा को मिल रहा है। आत्मा समझती है कि बाबा हमको समझा रहे हैं और कोई भाषा में ऐसे नहीं कहेंगे कि परम पिता परमात्मा हमको पढ़ा रहे हैं। बाबा कहे और कोई भाषा तो क्या, और कोई धर्म में ये बात नहीं कही जाएगी कि परम पिता परमात्मा हमको पढ़ा रहे हैं। भगवान खुद भी निराकार तो बच्चे भी निराकार। निराकार इस साकार द्वारा साकारी बच्चों को ज्ञान दे रहे हैं, यह तुम अच्छी तरह जानते हो। परंतु बाबा कहे सब अच्छी तरह जानते हैं, परंतु क्या होता है, चलते चलते कई बच्चे भूल जाते हैं। भूलने का भी पहला पहला कारण है देह अभिमान का भूत। उसको भगाने का अमृत वेले ही पुरुषार्थ करना है। अमृत वेले बाबा की याद अच्छी रहती है। कहते हैं सिमर सिमर सुख पाओ। अमृत वेले का ही कायदा है। भगत लोग भी अमृत वेले ही सिमरन करते हैं। गाते हैं ना, राम सिमर प्रभात मोरे मन। आत्मा बुद्धि को कहती है कि राम सिमरो।
भक्ति मार्ग में तो ऐसे ही टोटके बनाते हैं, वह कोई रियलिटी में नहीं है। समझते नहीं कि काम भी भूत है। तुम लिख सकते हो सब में पांच भूत है। पहला नंबर है देह अभिमान, फिर सेकंड नंबर है काम महाशत्रु। आगे स्कूल में भी पढ़ाते थे कि तुम आत्मा हो, ये शरीर पांच तत्व का बना हुआ है। आत्मा अविनाशी है, शरीर विनाशी है। अब तो ये पढ़ाई आदि कुछ नहीं है। अब तुम बच्चों को पूरा पूरा परिचय दिया जाता है। हाँ, स्कूलों में भी ये पढ़ाई है नहीं, इसीलिए बाबा कहते हैं यहाँ पूरा परिचय दिया जाता है। प्रेसिडेंट को जरूर प्रेसिडेंट कहेंगे, प्राइम मिनिस्टर को प्राइम मिनिस्टर, दोनों की एक्ट अपनी अपनी है। वैसे परम पिता परमात्मा और फिर त्रिमूर्ति, उन्हों की भी एक्ट अपनी अपनी है। शिव को कहा ही जाता है पतित पावन। वह ब्रह्मा द्वारा पतितों को पावन बनाते हैं, उनकी ये ड्यूटी है। अब बड़े ते बड़ा तो है शिव। शिव बाबा कब जन्म मरण में नहीं आते हैं। शिव बाबा कब जन्म मरण में नहीं आते हैं, बाकी ब्रह्मा द्वारा सर्विस करते हैं। शिव बाबा है एवर प्योर। ब्रह्मा विष्णु पुनर्जन्म में आते हैं। शिव बाबा तो करण करावनहार है। इस समय बाबा मीठे झाड़ का सैपलिंग लगा रहे हैं। जो और धर्म में कन्वर्ट हो गए होंगे वह सब निकल आएंगे। तो यह इतनी समझाने नया कोई समझ न सके। ये सारी है डिटेल की समझाने। सात रोज भट्टी में पड़ने के सिवाय मुक्ति, जीवन मुक्ति कोई पा नहीं सकते। तुमने भी भूतों को निकालने के लिए कितनी मेहनत की है। बुद्धि जब पवित्र हो तब ज्ञान अमृत ठहर सके। जब तक बुद्धि रूपी पात्र पवित्र न हो तब तक ज्ञान अमृत ठहर न सके। तो इसीलिए बाबा कहे बुद्धि जब पवित्र हो तब ज्ञान अमृत ठहर सके। तुम बच्चे समझ सकते हो तो बरोबर बाबा की याद भूल जाती है।
बहुत देह अभिमान आने से फिर मित्र संबंधियों आदि तरफ लव चला जाता है। कोई को भी मोह का भूत न आए। बाबा कहे कोई को भी मोह का भूत न आए। बाबा को कितने ढेर बच्चे हैं, मोह की बात ही नहीं। जानते हैं आत्मा कभी मरती नहीं, मरने का ही डर रहता है। आत्मा भी अविनाशी है, परमात्मा भी अविनाशी है, वह जन्म मरण में नहीं आता। बाबा कहते हैं मैं इस शरीर का लोन लेता, मेरे रहने से इनको बहुत फायदा है। शिव बाबा के रहने से ब्रह्मा बाबा को भी बहुत फायदा है। इनकी आयु बढ़ जाती है, गुलगुल हो जाता है। इनकी सब खामियां खत्म कर बिल्कुल नया बना देता हूं। शिव बाबा इनकी सब खामियां खत्म कर बिल्कुल नया बना देते हैं। बाबा तो है ही सुखदाता। मेरे कारण ये योग सीखते हैं तब तो तंदुरुस्त बन जाते हैं। किसको गाली देना, गुस्सा करना, ये सब आसुरी स्वभाव है। सतयुग में ये गाली आदि होती नहीं है। नाम ही कितना फर्स्ट क्लास है। सतयुग का नाम ही कितना फर्स्ट क्लास है। क्या है? हेवन, वैकुंठ, पैराडाइज कहते हैं। क्राइस्ट से तीन हजार वर्ष पहले भारत पैराडाइज था। इस हिसाब से बरोबर पांच हजार वर्ष ही हुआ। यह सत्य ज्ञान और सत्य नारायण की कथा कितनी सहज है। बाबा आकर के सत्य ज्ञान और सत्य नारायण की कथा सुनाते बाबा के कितनी सहज है। हम अभी नर से नारायण बनने की सत्य कथा सुनते हैं। और ये सत्य कथा क्या है? तो बाबा कहे राजयोग। अभी हम नर से नारायण बनने की सत्य कथा सुनते हैं राजयोग की। फिर यहाँ की बात भक्ति मार्ग में चली जाती है। यहाँ की बातें भक्ति मार्ग में चली जाती है। वंडर है ना? भारतवासियों को पता ही नहीं कि लक्ष्मी नारायण ही राधे कृष्ण थे, इसीलिए हम यह चित्र बनाते रहते हैं। तो मनुष्य समझे, तुम बच्चों के सेंटर वृद्धि को पाते रहते हैं। बहुत चाहते हैं सेंटर खोले, जांच करनी चाहिए कि कितने पढ़ने वाले हैं। सेंटर खोल दो फिर खर्चा तो लगेगा, तो बाबा कहे जांच करो कितने लोग पढ़ने वाले हैं। वहां स्कूल में स्टूडेंट तो चाहिए ना। पहले दो चार आएंगे, फिर जास्ती होते जाएंगे। गली गली में मंदिर ठिकाने खुलते रहते हैं, फिर एक दो को देख बहुत आ जाते हैं। सेंटर खोलने जैसा भी चाहिए ना, हर्जा नहीं है खोलने में, परंतु विघ्न बहुत पड़ते हैं विकारों के कारण। हम तो सिर्फ गीता सुनाते हैं, परंतु शुरू से इस विष के कारण झगड़ा चलता ही रहता है। समझते ही यहाँ जाने से विष का प्याला नहीं मिलेगा। इस पर मीरा का इतिहास भी है। ऐसे तो बहुत कन्याएं और बालक ब्रह्मचारी रहते हैं, उनको तो कोई कुछ नहीं कहता। यह तो कल्प पहले भी गाली खाई थी, यह तो होना ही है। कोई को पवित्र कोई तो पवित्रता की प्रतिज्ञा करते हैं, फिर हार भी खा लेते हैं। कल्प कल्प की लॉटरी है, इसमें जांच की जाती है कि कहां तक वर्षा लेते हैं, फिर कल्प कल्प लेते रहेंगे। कहां काम न मिलने कारण फिर क्रोध में आकर हंगामा करते हैं, तकलीफ बहुत देते हैं, मारते भी हैं। फिर जब समझ जाते हैं तो माफी भी लेते हैं। फिर भी अपकारी के ऊपर उपकार करना होता है। बाबा कहे तुम्हारा कर्तव्य है अपकारी पर उपकार करना। कहेंगे अच्छा फिर पुरुषार्थ करो। अपकारी पर उपकार कर उठाना बेहतर है। रहम दिल बनना होता है। पहले पहले मेहनत है कौन सी? पहले पहले मेहनत है आत्म अभिमानी बनने की। देह अभिमानी होने से बाप को भूल जाते हैं, फिर भूले होती रहेगी। हर एक की चलन से पता पड़ जाता है। मुख से हमेशा रत्न निकलने चाहिए, पत्थर नहीं। आगे पत्थर निकलते थे, अब रत्न निकलने चाहिए। तुम्हारा नाम ही है रूप बसंत। बाबा भी रूप बसंत है, ज्ञान का सागर है, और उनका रूप भी ज्योतिर्लिंगम दिखाया है, परंतु है स्टार।
पूजा के लिए बड़ा रूप रख दिया है ताकि मनुष्य पूजा कर सके, अपनी भावनाओं को अर्पित कर सके। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। आज की मुरली से धारणा के लिए मुख्य सार है। पहली पॉइंट, पहले पहले आत्म अभिमानी बनने की मेहनत करनी है। देह अभिमान में कभी नहीं आना है। रहम दिल बन अपकारी पर भी उपकार करना है। दूसरी पॉइंट, भूतों को भगाने के लिए अमृत वेले विशेष याद में रहने का पुरुषार्थ करना है। मीठे झाड़ का सैपलिंग लगाने में बाबा का मददगार बनना है। आज का बाप दादा का मधुर वरदान हम बच्चों के प्रति है। बेहद की वैराग्य वृत्ति द्वारा मेरेपन के रॉयल रूप को समाप्त करने वाले न्यारे प्यारे भव। बेहद की वैराग्य वृत्ति द्वारा मेरेपन के रॉयल रूप को समाप्त करने वाले न्यारे प्यारे भव। समय की समीपता प्रमाण वर्तमान समय के वायुमंडल में बेहद का वैराग्य प्रत्यक्ष रूप में होना है। बाबा कहे समय की समीपता प्रमाण वर्तमान समय के वायुमंडल में बेहद का वैराग्य प्रत्यक्ष रूप में होना आवश्यक है। यथार्थ वैराग्य वृत्ति का अर्थ है, इसको कहा जाता है यथार्थ वैराग्य वृत्ति। तो बाबा कहे यथार्थ वैराग्य वृत्ति का अर्थ है सर्व के संबंध संपर्क में जितना न्यारा उतना प्यारा। जो न्यारा प्यारा है वह निमित्त और निर्माण है, उसमें मेरेपन का भान आ नहीं सकता। वर्तमान समय मेरापन रॉयल रूप से बढ़ गया है। कहेंगे ये मेरा ही काम है, मेरा ही स्थान है, मुझे ये सब साधन भाग्य अनुसार मिले हैं। तो अब ऐसे रॉयल रूप के मेरेपन को समाप्त करो। अब ऐसे रॉयल रूप के मेरेपन को समाप्त करो। आज का स्लोगन है पर चिंतन के प्रभाव से मुक्त होना। बाबा कहे पर चिंतन के प्रभाव से मुक्त होना है तो शुभ चिंतन करो और शुभ चिंतक बनो।
पर चिंतन के प्रभाव से मुक्त होना है तो शुभ चिंतन करो और शुभ चिंतक बनो। आज मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य है कि हम ब्राह्मण कुल का छोटा सा संसार है। गीत बजा था, मेरा छोटा सा देखो ये संसार है। तो मम्मा कहे ये गीत किस किसी समय का गाया हुआ है, ये गीत किसी समय का गाया हुआ है, क्योंकि इस संगम समय ही हम ब्राह्मण कुल का छोटा सा संसार है। वो हमारा कौन सा परिवार है, वह नंबरवार बतलाते हैं। हम परमपिता परमात्मा शिव के पोत्रे हैं, ब्रह्मा सरस्वती की मुख्य संतान है और विष्णु शंकर हमारे ताया जी है। तो मम्मा कहे विष्णु शंकर हमारे ताया जी है और हम आपस में सभी भाई बहन ठहरे। यह है अपना छोटा सा संसार, इनके आगे और संबंध रचा ही नहीं है। इस समय का इतना ही संबंध कहेंगे। देखो हमारा संबंध कितनी बड़ी अथॉरिटी से है। हमारा ग्रैंड पप्पा है शिव, हमारा ग्रैंड पप्पा है शिव। इनका नाम कितना भारी है। वो सारी मनुष्य सृष्टि का बीज रूप है। सर्व आत्माओं का कल्याणकारी होने कारण उनको कहा जाता है हर हर भोलेनाथ, हर हर भोलानाथ, शिव देवों के देव महादेव। वो सारी सृष्टि का दुख हरता सुख करता है। उस द्वारा हमें सुख शांति पवित्रता का बड़ा हक मिलता है। शांति में फिर कोई कर्म बंधन का हिसाब किताब नहीं रहता, परंतु यह दोनों वस्तु पवित्रता के आधार पर रखते हैं। सुख शांति ये दोनों वस्तु पवित्रता के आधार पर रखते हैं। जब तक पिता की परवरिश का पूर्ण वर्षा ले, पिता से सर्टिफिकेट न मिला है, तब तक वो वर्षा मिल नहीं सकता। शिव बाबा ही हमें परवरिश भी देता है ऐसे पूर्ण वर्षा प्राप्त करने का, लेकिन फिर सर्टिफिकेट भी देता है, तब तक वर्षा मिल नहीं सकता। देखो ब्रह्मा के ऊपर कितना बड़ा काम है। म्लेच्छ पांच विकारों में मैली अपवित्र आत्माओं को गुलगुल बनाते हैं। जिस अलौकिक कार्य का उजूरा फिर सतयुग का पहला नंबर श्री कृष्ण पद मिलता है। अब देखो उस पिता के साथ तुम्हारा कितना संबंध है, तो कितना बेफिक्र और खुश होना चाहिए। अब हर एक अपने दिल से पूछे, हम उनके पूर्ण रीति हो चुके हैं।
ये अपने आप से पूछना है। अच्छा, ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube dot com.